नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the book society में, जहां हम आज की क्लास में सब्जेक्ट कोड BPSC 132 के चैप्टर नंबर 10 को डिस्कस करेंगे। चैप्टर का नाम होगा जाति वर्ग एवं जनजाति। इससे पहले नौ चैप्टर की वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अपलोड है, यदि आपने उन लेक्चरों को नहीं सुना है तो सबसे पहले उन लेक्चरों को जरूर सुन लीजिएगा। इसके साथ साथ यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो देखो, भारतीय राजनीति का जब आप अध्ययन करते हो तो आपको पता चलता है कि जो भारत की राजनीति है उसमें तीन मुद्दे हमेशा हावी रहते हैं, चाहे चुनाव हो चाहे चुनाव ना हो, चाहे चुनावों के बाद का टाइम पीरियड हो, चाहे चुनावों से पहले का टाइम पीरियड हो। उनमें से सबसे पहला मुद्दा होता है जाति, जो कि लगातार पर डे डेली रूटीन का हिस्सा बन चुकी है। दूसरा होता है क्लास, यानी कि वर्ग, अमीर वर्ग और निर्धन वर्ग, ये भी डेली रूटीन का हिस्सा है। आए दिन राजनीतिज्ञ, जितने भी राजनीतिज्ञ हैं, जितने भी राजनेता हैं, उनके भाषणों में ये दो चीज़ें रहती हैं। और तीसरी चीज़ है जनजाति। जब नॉर्थ ईस्ट का मुद्दा आता है या भारत में जनजाति इलाकों का मुद्दा आता है तो जनजाति से रिलेटेड जो मुद्दे हैं वो लगातार हावी रहते हैं। इस चैप्टर में हम इन तीनों ही चीज़ों की चर्चा करने वाले हैं, जिनमें से सबसे पहले हम जाति की बात करेंगे। तो देखो, भारत के जो पॉलिटिकल सिस्टम है, इंडियन जो पॉलिटिकल सिस्टम है, इस पर एक क्वेश्चन टैग लगाया जाता है कि ये पूरी तरीके से जाति से प्रभावित है। लेकिन मैं इस बात का खंडन करता हूँ, अगर हमारा पॉलिटिकल सिस्टम जाति से प्रभावित है तो कौन सी बड़ी बात है। हर देश का पॉलिटिकल सिस्टम उस देश की जो है सोसाइटी से प्रभावित होता है। अब उस देश की सोसाइटी कैसे बनी है, बात ये करती है ना। आप पाकिस्तान का अध्ययन कर लो, पाकिस्तान की राजनीतिक व्यवस्था का अध्ययन करोगे, धर्म के आधार पर आए दिन दंगे फसाद होते हैं वहाँ पर। सेम कंडीशन बांग्लादेश की है। आप अमेरिका की राजनीतिक व्यवस्था का अध्ययन कर लो तो अमेरिका का पॉलिटिकल सिस्टम पूरी तरीके से गोरे और काले के आधार पर जो मतभेद रहते हैं उसके लेकर कितनी बार गृह युद्ध हुए वहाँ पर। आए दिन जो चुनाव में जो भागीदारी होती है उसमें भी गोरे कालों का मुद्दा बहुत ज़्यादा रहता है। हर बार काले और गोरे को लेकर ही राष्ट्रपति चुनाव होते हैं अमेरिका में। यूरोपीय देशों की बात कर लो आप, वहाँ पर भी धर्म को लेकर मुद्दा है, जनजातीय मुद्दे वहाँ पर भी हावी है। तो भारत के ऊपर ही प्रश्न चिन्ह क्यों लगता है? और ऐसे हमारे गंवार लोग हैं जो इस बात को मान लेते हैं। तो चीज़ों को पढ़ना बहुत ज़्यादा ना देखो भाई ज़रूरी है, तो चीज़ों का अध्ययन गहराई से करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए समझते हैं। देखो, जब हम जाति की बात करते हैं तो भारत में जाति जो संबंधित मुद्दा है वो आज का नहीं है, बल्कि युगों युगों पुराना है। पहले ना हमारे यहाँ वर्ण व्यवस्था चलती थी। वर्ण व्यवस्था में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र थे, जिसके आधार पर यह माना गया यज्ञ हवन पूजा पाठ करना, दान दक्षिणा लेना और शिक्षा दीक्षा देना ये ब्राह्मणों का काम होगा। राज्य की सुरक्षा करना ये काम किसका होगा? क्षत्रियों का होगा। व्यापार करना वैश्य, और तीनों वर्णों की सेवा करना, जो भी तीनों वर्णों की सेवा करेगा वो शूद्र होगा। ऐसे में धीरे धीरे करके इन सब चीज़ों पे नेपोटिज्म बढ़ता चला गया, भाई भतीजावाद बढ़ता चला गया, ब्राह्मणों के बच्चे ब्राह्मण होते चले गए, शिक्षा पर उन्हीं का अधिकार हो गया, क्षत्रियों ने धीरे धीरे करके राजसत्ता पर अधिकार कर लिया, व्यापार पर धीरे धीरे करके वैश्यों ने अधिकार कर लिया। ऐसे में शूद्रों की स्थिति समय समय पर निम्न हो गई। आगे चलकर कार्य का जो दायरा बढ़ता गया और अनेक जातियों की भारत में उदय हुआ। हजारों जातियां आज भारत में हैं और ये अपने अपने कार्य के आधार पर जानी जाती हैं। लेकिन ऐसे में कुछ जातियां ऐसी हैं जिनका बड़े पैमाने पर शोषण हुआ है, जिन्हें बड़े पैमाने पर अछूत मानकर उनका दोहन किया गया है और आज वो समाज में निम्न तबके पर आते हैं।
तो ऐसे में समय समय पर सरकार द्वारा बहुत सारे लोक लुभावन नीतियाँ बनाई गई हैं, संविधान ने बहुत सारे अधिकार दिए हैं। बात यह आती है कि आज़ादी के इतने सालों बाद भी फिर मतभेद क्यों हैं, फिर इतने सालों बाद भी शोषण क्यों हैं? तो क्या वो नीतियाँ सही से काम नहीं कर पा रही हैं या जनता खुद ही जागरूक होना नहीं चाहती है? ये चर्चा यहाँ पर की गई है। तो जाति का संबंध सामाजिक समूहों से है। ये स्थिति किसी व्यक्ति के जन्म के आधार पर तय होती है, क्योंकि व्यक्ति जिस जन जाति में जन्म लेता है, जिस वंश में जन्म लेता है, उसकी पहचान वहीं से हो जाती है। जाति व्यवस्था जो समय समय पर समाज की गहराइयों में जुड़ी है, उसका एक बहुत बड़ा कारण विवाह भी है। कह रहा है जाति जो है वो अंतर्विवाही होती है, हर एक व्यक्ति अपनी ही जाति में विवाह करना चाहता है। परिणामतः जाति व्यवस्था पीढ़ी दर पीढ़ी और ज़्यादा मजबूत होती जाती है। ऐसे में कोई व्यक्ति अपनी जाति से बाहर निकल ही नहीं पा रहा है, वो अपनी जाति के वैवाहिक संबंधों में ही लगातार क्या है, जकड़ा हुआ है। और यही हमारी जाति की क्या है, प्रमुख विशेषताएं हैं। परंपरागत रूप से अगर बात करोगे आप तो सभी जातियों को समाज में कोई ना कोई कार्य दिया गया है और वो उसी कार्य से वो जाति अपनी पहचान बनाती है। भारत की बात करोगे तो भारत में बहुत सारी अछूत जातियां हैं जिन्हें अनुसूचित जातियों की श्रेणी में यानी कि शेड्यूल कास्ट की श्रेणी में रखा गया है, जिसे हम दलित वर्ग भी कहते हैं। आज़ादी के बाद आज जाति व्यवस्था में बहुत ज़्यादा बदलाव आया है। आज बड़े पैमाने पर बहुत सारे परिवर्तन आए हैं। आज जो शहरीकरण की सभ्यता आई है, नगरीकरण की जो सभ्यता आई है, इसने कहीं ना कहीं जाति व्यवस्था को आज कमज़ोर कर दिया है। आधुनिक जो एजुकेशन सिस्टम आया है, इसने कहीं ना कहीं आज उच्च उच्च जाति और निम्न वर्ग की जो जातियां हैं, इनके बीच के अंतर को कहीं ना कहीं ख़त्म किया है। ऐसे में भारत की जो जाति व्यवस्था इतनी क्या है, उलझी हुई है, जिसकी वजह से बहुत सारे विचारक इसका अध्ययन करने का प्रयत्न करते हैं और इसका अध्ययन करके अलग-अलग निष्कर्ष देते हैं। जैसे कि एक विचारक है ल्यू ड्यूमो। ल्यू ड्यूमो ने अपनी किताब होमो हायरार्की में लिखा है कि भारत में बहुत सारी जातियां हैं और इन सभी जातियों में सबसे ताकतवर जाति ब्राह्मणों की है, जो कि क्षत्रियों से भी ज़्यादा निर्णायक भूमिका अदा करती है। हालांकि ड्यूमो के इस तर्क की आलोचना भी की गई है, बड़े पैमाने पर इनके इस तर्क का खंडन भी किया गया है। जैसे कि सबसे पहला खंडन किया है निकोलस डिरक ने। निकोलस डिरक ने ना ड्यूमो की आलोचना करी है। उन्होंने कहा है ऐसा कुछ नहीं है, आप इंडियन सोसाइटी का अध्ययन ही नहीं कर पाए हो, आप भारतीय समाज की जो व्यक्तिवादी प्रवृत्तियां हैं उसका अध्ययन नहीं कर पाए हो। भारत में जातिगत व्यवस्था ने इतना शोषण लोगों का नहीं किया है जितना व्यक्तिपरक व्यवस्थाओं ने लोगों का शोषण किया है। और ये बात बिल्कुल सही भी है, ये डर्क बिल्कुल सही कह रहा है, क्योंकि जब आप भारत की इतिहास का अध्ययन करोगे तो आपको पता चलेगा कि समाज में कुछ व्यक्तिवादी ताकतें थीं, समाज में कुछ बाहुबली ताकतें थीं, जिन्होंने ही पूरे समाज का क्या करा, शोषण किया है। एक बड़ा जमींदार होता था और बड़े पैमाने पर वो सभी लोगों का शोषण करता था, चाहे वो ब्राह्मण हो, चाहे वो वैश्य हो, चाहे वो शूद्र हो, चाहे वो किसी भी जाति का हो। तो लोग कहते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे लोग जैसे लुई ड्यूमो ने क्या कहा है कि ब्राह्मणवादी चीज़ें थीं, यही समाज को कंट्रोल करते थे। लेकिन डर्क इस चीज़ का खंडन कर रहा है और ये बात सही भी है। भारत का इतिहास पढ़ो आप, भारत की सोसाइटी पढ़ो तो पता चलेगा भारत में जो व्यक्तिवाद था ये बहुत ज़्यादा था और आज भी भारत में व्यक्तिवाद है। आज भी समाज में जो भी बाहुबली है समाज उसके हिसाब से चल रहा है।
ऐसी एक और विचारक थे जेराल्ड बैरमन, उन्होंने भी ये बताया कि ब्राह्मणवादी जो सिद्धांत थे वो सारे हिंदुओं में समान रूप से लागू नहीं थे। आप नॉर्थ की राजनीति देख लो, साउथ की राजनीति देख लो, आपको सारी चीज़ें अलग दिखाई देगी। नॉर्थ की सोसाइटी अलग दिखाई देगी, साउथ की सोसाइटी अलग दिखाई देगी। आप नॉर्थ में देखोगे तो उत्तर प्रदेश और बिहार के बहुत सारे इलाके होंगे जो ब्राह्मणवादी वर्चस्व से मुक्त रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि यहाँ पर ना कहीं ना कहीं व्यक्तिवाद है। इसके अलावा निकोलस डर्क ने यह भी बताया है कि ब्राह्मण और उनके जो लेख हैं भारतीय जीवन के सामाजिक सद्भाव के केंद्र में नहीं थे। यानी कि ब्राह्मणों की जो किताबें थी, ब्राह्मणों के जो लेख थे, ब्राह्मणों ने जो सामाजिक नियम तय किए थे वो भारतीय समाज लोगों का जो जीवन था उसमें पूरी तरीके से नहीं थे। जबकि भारतीय लोग उन चीज़ों को फॉलो करते थे जो सत्ता निर्धारित करती थी, जो राजा निर्धारित करते थे। सत्ता में जो संबंध होते थे, ब्राह्मणों का काम तो केवल कर्मकांड करना था, पूजा पाठ करवाना था, वो उसी चीज़ के विशेषज्ञ थे और वो एक बड़े ताकतवर राजा के अधीन रहते थे। तो ऐसे में जो ब्राह्मणवादी प्रतिमान दिया जाता है ना, ये ब्रिटिश समझ है। उन्होंने हमारे यहाँ फूट डालो राज करो की नीति करी, तो वो जो कहते गए हम वो मानते गए, क्योंकि हमारी अपनी बुद्धि तो कभी थी नहीं। अगर हमारी कभी बुद्धि होती तो हम शायद उपनिवेश नहीं बनते। तो लुई डुमे से असहमत होते हुए एक और समाजशास्त्री है जिनका नाम है दीपांकर गुप्ता। दीपांकर दीपांकर गुप्ता ने यह कहा है कि भारत में जो विशेष जाति पहचान है वो उभर कर सामने आ रही है। आज भारत में जो राज्य की नीतियां हैं, गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं, सामाजिक कल्याण जो योजनाएं हैं, आज इसने कहीं ना कहीं जो जाति व्यवस्था है उसे कहीं ना कहीं कमज़ोर किया है। आज बड़े पैमाने पर सरकारी संस्थाओं में जो आरक्षण दिए जा रहे हैं, सरकारी नौकरियों में जो आरक्षण दिए जा रहे हैं, राजनीतिक संस्थाओं में आरक्षण दिए जा रहे हैं, भूमि सुधार कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, इसके माध्यम से जाति आधारित जो संबंध है वो कमज़ोर हुए हैं। क्योंकि पहले क्या होता था कि जो गरीब लोग होते थे, जो निम्न जाति के लोग होते थे, इन्हें कुछ लोगों के साथ मिलकर गठबंधन करना पड़ता था। इन्हें मजबूरी में कुछ लोगों के खेतों में काम करना पड़ता था, जिसकी वजह से इनका शोषण होता था। आज भारत की बात करोगे तो भारत में आज सभी लोगों को सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार दिया गया है, जिसमें एक व्यक्ति एक वोट है, चाहे वो किसी भी जाति का हो, तो कहीं ना कहीं जातिगत व्यवस्था कमजोर हुई है। ऐसे रुडोल्फ और रुडोल्फ ने अपने लेखनों में जातिगत संगठनों की भूमिका के बारे में बताया है। ऐसी एक व्यक्ति है क्रिस्टोफ जैफरलो और संजय कुमार, इन्होंने एक किताब लिखी है राइज ऑफ प्लेबियन, जिसमें उन्होंने बताया कि भारत की राजनीति किस प्रकार से जाति के आसपास घूम रही है। जब चुनाव के दौर आते हैं या चुनाव से पहले का दौर होता है, सरकार की जितनी नीतियाँ होती हैं, सरकार की जो पॉलिसीज होती हैं, नियम कानून जो बनाए जाते हैं, वो किसी विशेष जाति के हित में ध्यान रखकर बनाए जाते हैं। वर्तमान में दलित और ओबीसी का मुद्दा बहुत ज़्यादा भारतीय राजनीति में बढ़ गया है। बहुत सारे राजनीतिक दलों ने अपना जो निर्माण किया है वो भी जाति के आधार पर किया है। लाइक that Uttar Pradesh में बहुजन समाजवादी पार्टी हो गई, इसे दलितों की दलितों की पार्टी कहा जाता है, पिछड़े वर्गों की पार्टी कहा जाता है। इसका प्रमुख उद्देश्य दलित संबंधी नीतियों को बनाना है। इसी प्रकार से उन्नीस सौ सत्तर अस्सी में चौधरी चरण सिंह की पार्टी थी भारतीय क्रांति दल, इसे लोक दल के नाम से भी जाना जाता है। इसने उत्तर भारत में पिछड़े जातियों को एकजुट किया। तमिलनाडु में डीएमके पार्टी ने और एआईडीएमके पार्टी ने पिछड़े वर्गों और द्रविड़ों को एकजुट किया। इसी प्रकार से 1980 तक कांग्रेस का समर्थन भी पिछड़े और दलित वर्गों तक ही था। 2014 में बीजेपी का आधार भी यही जातियां रही हैं। इससे पता चलता है कि भारत में कोई सा भी राजनीतिक दल हो, उसने जाति व्यवस्था को हथियार बनाने से पीछे नहीं हटे हैं। तो इससे पता चल गया आपको कि भारत में जितनी भी नीतियाँ हैं, कार्यक्रम हैं, सामाजिक नीतियाँ हैं, सामाजिक कल्याण की नीतियाँ हैं, रूल और रेगुलेशन है, वो किस प्रकार से जाति व्यवस्था को आधार मानकर तय किए जाते हैं।
आगे हम बात कर रहे हैं कि, कि भारत की राजनीति में वर्ग की क्या भूमिका है। तो देखो, जब हम वर्ग का अध्ययन करते हैं तो ये मार्क्सवादी विचारधारा है। मार्क्सवादी विचारधारा के अनुसार समाज में दो वर्ग होते हैं, एक अमीर वर्ग और एक गरीब वर्ग। अमीर वर्ग के पास सारे रिसोर्सेज होते हैं, वो संसाधनों का मालिक होता है, और गरीब वर्ग के पास संसाधन नहीं होते, उसके पास केवल एक श्रम शक्ति होती है। और गरीब अपना श्रम बेचता है और अपना खाना कमाना करता है, और अमीर उसका श्रम खरीदता है और बड़े पैमाने पर उसके श्रम के माध्यम से वो अमीर होता जाता है। ऐसे में बड़े पैमाने पर संघर्षों की स्थिति रहती है, समाज का एक वर्ग हमेशा हाशिए पर रहता है और आर्थिक स्थिति के आधार पर देश दो भागों में बढ़ जाता है। एक में बहुत बड़ी संख्या आती है गरीबों की और एक मुट्ठी भर अमीर लोग होते हैं जो सभी लोगों के अधिकारों का प्रयोग करते हैं। ऐसे में भारत की जो औद्योगिक व्यवस्था रही है, भारत की जो अर्थव्यवस्था रही है, उसमें पूंजीपति वर्गों का बड़े पैमाने पर उदय हुआ है और ऐसे में बहुत सारे लेखकों ने समय समय पर किताब लिखकर इस चर्चा को आगे बढ़ाया है। जैसे कि एक लेखक है हरीश दामोदरन, इन्होंने अपनी पुस्तक भारत के नए पूंजीपति वर्ग में पूंजीपतियों के जाति आधारित पृष्ठभूमि को खुलासा किया है। जब हम क्लास का अध्ययन करते हैं तो हमें ये दिखाई देता है जो अमीर हैं ये भी कुछ उच्च जातियों से ही हैं, जबकि जो गरीबों की संख्या है वो एक बहुत बड़ी संख्या ऐसी है जो निम्न जातियों से भी है। इससे पता चलता है ये क्लास भी पूरी तरीके से जातियों से जुड़ी हुई है। ऐसी रुडोल्फ और रुडोल्फ की एक किताब है परस्यूट ऑफ लक्ष्मी, जिसमें उन्होंने बताया है कि मजदूर वर्ग एक बहुत छोटा वर्ग है भारत में, और ख़ासतौर पर इसकी वो कहीं भी देखा जा सकता है, चाहे कृषि में देख लो चाहे औद्योगिक व्यवस्थाओं में देख लो। जब आप कृषक में देखोगे तो बड़े पैमाने पर क्या है, बहुत सारे ज़मींदार वर्ग हैं और उन ज़मींदारों वर्ग ने बड़े पैमाने पर छोटे-छोटे किसानों का शोषण किया है। ये छोटे-छोटे किसान बेचारे गरीब होकर अपना जीवन यापन कर रहे हैं क्योंकि इनके पास और कोई ऑप्शन ही नहीं है, इनके पास अपनी ज़मीनें नहीं हैं, इन्हें दूसरों की ज़मीन पर निर्भर रहना पड़ रहा है। ऐसे में वो व्यक्ति जिस हिसाब से इनका चाहे शोषण कर सकता है। ऐसे में भारत में छोटे किसान, मध्यम किसान बड़े पैमाने पर आ रहे हैं। हालाँकि देश में आज़ादी के बाद ज़मींदारी व्यवस्था पूरी तरीके से ख़त्म हो गई है, लेकिन फिर भी आज भी आप पश्चिम बंगाल में चले जाओ, उत्तर प्रदेश, बिहार में चले जाओ, बड़े पैमाने पर ज़मींदारी व्यवस्था वैसे की वैसे कायम है, क्योंकि आज भी गरीब परिवार जो है वो उनके पास इतनी ज़मीनें नहीं हैं कि वो उस ज़मीन से अपने परिवार की ज़रूरतों को पूरा कर सकें। हालाँकि सरकार इन किसानों के लिए समय समय पर नियम कानून बना रही है, इससे रिलेटेड बहुत सारे कार्य कर रही है, पेंशन योजनाएँ चला रही है, लेकिन फिर भी ये किसान अमीर नहीं हो पा रहे हैं। उसका एक कारण है क्योंकि भारत की कृषि शुरुआत से समस्याओं भरी थी, तो ऐसे में उन समस्याओं का एक बहुत बड़ा प्रभाव उस बड़े वर्ग पर पड़ा जो कि गरीब है। 1970 के बाद जब हरित क्रांति हुई तो हरित क्रांति का जो प्रॉफिट है वो भी कुछ ही वर्गों तक पड़ा। पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसानों ने इसका जमकर प्रॉफिट लिया, जबकि गरीब किसानों की स्थिति वैसे ही गरीब बनी रही। अपनी पुस्तक फुटलूज लेबर में ब्रॉसिन ने इन्हें स्वतंत्र मजदूरों का वर्णन किया है कि किस प्रकार से भारत में जो स्वतंत्र मजदूर है वो हर जगह पाए जाएँगे, चाहे उद्योगों में बात की जाए चाहे कृषि वर्ग में। लेकिन भारत के जो औद्योगिक वर्ग में भी जो मजदूर हैं वो भी कृषि वर्ग से जुड़े हुए हैं, जैसा कि आपने लॉकडाउन के दौरान प्रवासियों को देखा था।
तो भारत में जो है वर्ग वो एक बहुत बड़ी भूमिका निभा रहा है। बड़े पैमाने पर भारत की अगर मिडिल क्लास की बात करोगे तो उसमें प्रोफेशनल लोग होंगे, डॉक्टर, वकील, पत्रकार होंगे, वो लोग होंगे जो सरकारी नौकरियों में कार्य कर रहे होंगे, मल्टीनेशनल कंपनियों में कार्य कर रहे होंगे। हालाँकि ये एक बहुत बड़ा वर्ग नहीं होगा, लेकिन धीरे धीरे इसकी संख्या बढ़ती जा रही है। बड़े पैमाने पर गाँव से लोग शहरों की ओर पलायन कर रहे हैं। ऐसे में जो क्लास की राजनीति है वो हमारे यहाँ प्रभावित रहती है। आए दिन लोक लुभावन नारे दिए जाते हैं, आए दिन गरीबी हटाओ जैसे मुद्दे चलाए जाते हैं, आए दिन छोटे छोटे बैंक ऋण दिए जाते हैं, लोगों के कर्जे माफ़ कर दिए जाते हैं, लेकिन फिर भी भारत में अभी भी मजदूरों को उतनी सिक्योरिटी नहीं मिली जितनी मिलनी चाहिए। तो जाति और वर्ग में क्या अंतर है, फुटलूज लेबर क्या है और भारत में नए पूंजीपति वर्ग की संरचना क्या है, इन सभी प्रश्नों का उत्तर देने में आप सक्षम हैं। चैप्टर का अंतिम पार्ट जो है वो जनजाति हैं। जब हम जनजातियों की बात करोगे तो जनजातीय वर्ग की पहचान जातियों से अलग है। ये कुछ केवल खुद ही इलाकों में हैं। जनजाति बहुत सारे धर्मों से जुड़ी हुई हैं। कुछ जनजातियाँ ऐसी जो पारसी धर्म को फॉलो कर रही हैं, कुछ मुस्लिम धर्म को फॉलो कर रही हैं, कुछ बौद्ध धर्म को फॉलो कर रही हैं और कुछ अपने अपने प्राकृतिक क्षेत्रों से जुड़ी हुई हैं। जैसे कुछ विद्वान जनजातियों को स्वदेशी मानते हैं, आदिवासी मानते हैं, मूल निवासी मानते हैं। भारत में झारखंड, छत्तीसगढ़, असम और नॉर्थ ईस्ट के जितने भी इलाके हैं वहाँ पर बड़े पैमाने पर जनजातियाँ पाई जाती हैं। भारत में अगर बात करोगे तो उत्तर पूर्वी राज्यों में जनजातीय समुदाय सबसे ज़्यादा रहते हैं। इसके अलावा अन्य राज्य झारखंड हो गया, अंडमान निकोबार हो गया, उड़ीसा, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, गुजरात और राजस्थान में भी बहुत सारी जनजातियाँ पाई जाती हैं। भारत का संविधान आर्टिकल 341 भारत के राष्ट्रपति को अधिकार देता है कि वो किसी भी कम्युनिटी को जनजाति का दर्जा दे सकता है, बशर्ते वो संविधान के अनुसार हो। भारत के संविधान में अनुसूचित जनजाति के कल्याण के लिए कई प्रावधान किए गए हैं। अनुसूचित जनजाति के लिए एक अलग से बोर्ड की स्थापना भी की गई है। इसके अलावा आर्टिकल 16, 46, 335, 330 और 332 भी क्या करते हैं, अनुसूचित जनजाति के कल्याण की बात करते हैं, उनके अधिकारों की बात करते हैं। सरकार ने बड़े पैमाने पर आरक्षण व्यवस्था शुरू करी है शेड्यूल्ड ट्राइब्स यानी कि एसटी की, जिसके माध्यम से इनकी शिक्षा और नौकरियों को बढ़ावा दिया जा रहा है। भारतीय संविधान की छठी अनुसूची में ऐसे स्वायत्त जिलों के गठन का प्रावधान भी किया गया है जो पहाड़ी इलाकों के अंतर्गत आते हैं, ताकि वहाँ के लोगों को आदिवासी से रिलेटेड जितनी भी सुविधाएं हैं वो मुहैया करवाई जा सकें। जनजाति वर्ग की अगर विशेषताओं की बात करोगे तो जनजाति वर्ग की कुछ चीज पहचान की गई है विशेषताएं, जैसे कि ये पहाड़ी इलाकों से जुड़े होंगे, ये पूरी तरीके से प्रकृति पर डिपेंड होंगे, जंगलों में रहते होंगे, मूलभूत सुविधाओं की यहाँ पर कमी है, जैसे सड़क, विद्यालय, स्वास्थ्य सुविधाएं, ये सब इनके एरियो में नहीं है। इन इलाकों में लोग बाग खेती करते हैं, वो भी झूम खेती करते हैं। जनजाति के तौर तरीके हालाँकि वर्तमान में बदल रहे हैं। लोग पशु, मछली पालन और शिकार, खदान इत्यादि में भी कार्य कर रहे हैं। खेती के आज भी ये पुराने साधनों का इस्तेमाल करते हैं। जनजातियों के पास बाजार नहीं है जहाँ पर वो अपना माल बेच सकें।
महिलाएँ सबसे ज़्यादा यहाँ पर क्या होती हैं, पीड़ित होती हैं और जनजातीय जो मुखिया है वो अपने हितों के लिए निर्णायक भूमिका अदा करता है। आज जनजातियों की जो सबसे बड़ी समस्या यह है कि विकास के नाम पर इन्हें इनके घर से निकाला जा रहा है। बड़े पैमाने पर जो जनजातीय इलाके हैं, पहाड़ी इलाके हैं, इन्हें क्या किया जा रहा है, इन्हें विकास के नाम पर टारगेट किया जा रहा है और इन्हें वहाँ से पलायन करना पड़ता है। बड़े बड़े प्लांट की स्थापना की जाती है और इन्हें वहाँ से भगा दिया जाता है। ऐसे में पलायन संबंधी जो मुद्दे हैं ये बड़े गंभीर हो गए हैं। इनका ये मानना है कि सरकारें जो हैं वो विकास के नाम पर पर्यावरण को दूषित कर रही हैं और इनके घर बार को इनसे छीन रही हैं। इसलिए भारत में समय समय पर आदिवासी आंदोलन भी होते रहते हैं। हालांकि राज्य सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, वो इन इलाकों के लिए समय समय पर रूल और रेगुलेशन बनाती है ताकि इन लोगों के लिए कोई दिक्कतें ना हो। लेकिन ये सब चीज़ें दिखावा है। अंदरूनी तौर पर बड़े पैमाने पर पलायन होता है, बड़े पैमाने पर घर देने की योजना तो बनाई जाती है लेकिन होती नहीं है। इसी वजह से ये लोग सशस्त्र संघर्ष भी करते हैं। भारतीय संविधान की पांचवी और छठी अनुसूची में बड़े पैमाने पर जो है जनजातीय इलाकों के लिए आर्थिक राजनीतिक नीतियों की बात की गई है, उनके अधिकारों की बात की गई है। आज सरकारी नौकरियों में आरक्षण और कल्याणकारी नीतियों से कुछ जनजातियों के समाज में परिवर्तन आया भी है। आज कुछ जनजाति के लोग बड़े पैमाने पर मिडिल क्लास बने हैं, जैसे कि शिक्षक, इंजीनियर, डॉक्टर, व्यापारी और राजनेता बनकर उभरे हैं और जनजातीय समाज के कल्याण में योगदान रहे हैं, दे रहे हैं। 2023 की बात की जाए तो भारत के जो राष्ट्रपति है वो भी जो हैं जनजातीय वर्ग से आती हैं। फिर भी भारत में समय समय पर जनजातीय राजनीतिक आंदोलन होते रहे हैं और भारत की राजनीति इससे लगातार प्रभावित होती रही है। ये आज की बात नहीं बल्कि ब्रिटिश काल से रही है। बड़े पैमाने पर जब औपनिवेशिक शोषण हो रहा था तो बहुत सारे आदिवासियों ने विद्रोह किया था, लेकिन ज़्यादातर जो आदिवासी विद्रोह हैं ये किसान विद्रोह के रूप में रहे हैं। इन्होंने अपने हितों की रक्षा के लिए बात करी है, इन्होंने पर्यावरण के हितों की रक्षा की बात करी है, नदी जल बचाने के लिए बात करी है, प्राकृतिक जीवन के संरक्षण की बात करी है। आज़ादी के बाद बात की जाए तो आज़ादी के बाद इन लोगों की जो डिमांड है वो बदल गई है। उसका रीज़न ये है, इन लोगों का ये मानना है कि जो सरकारें हैं वो अन्य क्षेत्रों पर ज़्यादा ध्यान दे रही हैं, जबकि आदिवासी क्षेत्र के विकास के लिए कार्य नहीं किया जा रहा है। ऐसे में जो आदिवासी क्षेत्र हैं ये अपने आप को पिछड़ा हुआ महसूस कर रहे हैं। इनका मानना है गवर्नमेंट उतना ज़्यादा फंड यहाँ पर निर्धारित नहीं कर रही है जितना इनको निर्धारित करना चाहिए। ऐसे में ये लोग अलगाववादी डिमांड करते हैं, ये अलग होने की डिमांड करते रहते हैं। परिणामतः सेना के माध्यम से यहाँ पर दंगे फसाद और सुरक्षा के नाम पर गोलीबारियाँ होती रहती हैं, जैसा कि आए दिन आप न्यूज़ में देखते रहते हो। Subject code B P S C one four five में पूरी की पूरी जो राजनीति है वो नॉर्थ ईस्ट और ऐसे क्षेत्रों की ही राजनीति है। हमारे यहाँ पर सिर्फ एक पैराग्राफ की बात की गई है। तो ये चैप्टर यहीं फिनिश होता है। अगर क्वेश्चन आ जाए भारत की राजनीति किस प्रकार से जाति, वर्ग और जनजाति से जुड़ी हुई है, तो आप बताओगे भारत में लगातार जितनी भी पॉलिसीज़ बनती हैं, संवैधानिक अधिकारों की बात की जाती है, अधिनियमों की बात की जाती है, तो वो कहीं ना कहीं जाति, वर्ग और जनजातियों से क्या रहते हैं, पूरी तरीके से प्रभावित रहते हैं। उसका रीज़न ये है कि भारत के समाज की संरचना ही कुछ इस प्रकार से है। I hope so चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अगर कोई दिक्कत है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।